नमस्कार दोस्तों, ts tailorpoint के आज के इस नए वीडियो में आपका एक बार फिर से स्वागत है। जगदीश मंदवारिया जी ने कमेंट करके हमें ब्लाउज का नाप भेजा है और 80 सेंटीमीटर कपड़े में ही कटिंग करके बताने को बोले हैं। उन्होंने जो नाप भेजा है वो इस प्रकार है। लंबाई है तेरह इंच, सीना है चालीस इंच, जो बाद में उन्होंने बयालीस इंच करने को बोले हैं। आस्तीन है पाँच इंच और आस्तीन की गोलाई है चौदह इंच, पीछे गला है दस इंच, कमर है तीस इंच। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम इसी नाप से अस्सी सेंटीमीटर कपड़े में कटिंग करेंगे। चलिए दोस्तों कटिंग स्टार्ट करते हैं। ये हमारा अस्सी सेंटीमीटर कपड़ा है दोस्तों, इसको हम माप करके बता देते हैं। ये देखिए दोस्तों, यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे, इस तरह से यहाँ से स्टार्ट करेंगे। ये हमारा अस्सी सेंटीमीटर है। ये इस तरह से मापेंगे दोस्तों, ये हमारा परफेक्ट अस्सी सेंटीमीटर आ रहा है। ये देखिए दोस्तों, ये अस्सी सेंटीमीटर है हमारा। और इसका पना भी हम नाप करके बताएंगे दोस्तों। ये पना है दोस्तों, इसका पना है ये लगभग पौने पैंतीस इंच इसका पना है दोस्तों। ये देखिए यहाँ से हमने स्टार्ट किया है मापना और ये देखिए यहाँ से स्टार्ट किया है मापना और यहाँ पर लगभग पौने पैंतीस इंच इसका पना है। तो हम इसी कपड़े में ब्लाउज की कटिंग करके बताएंगे। सबसे पहले दोस्तों ऐसे इस तरह से डबल कर लेना है, फोल्ड कर लेना है और इसको हम पांच पार्ट में कटिंग करेंगे दोस्तों। सबसे पहले फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे बिना बेल्ट के, उसके बाद हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे, उसके बाद आस्तीन की कटिंग करेंगे, उसके बाद बेल्ट की कटिंग करेंगे, उसके बाद कटोरी को एक्स्ट्रा मार्जिन दे करके हम बढ़ाएंगे। तो सबसे पहले दोस्तों हम फ्रंट पार्ट की कटिंग कर लेते हैं बिना बेल्ट के। हमारा सीना है दोस्तों बयालीस इंच, बयालीस को फोर से डिवाइड करेंगे तो आएगा साढ़े दस इंच और इसमें सवा इंच लूजिंग देंगे तो आ जाएगा पौने बारह इंच। तो हम यहाँ पर डायरेक्ट पौने बारह इंच पे मार्क करेंगे, यहाँ से पौने बारह इंच पे मार्क करेंगे। चेस्ट का चौथा हिस्सा प्लस सवा इंच लूजिंग के साथ, तो हम यहाँ पर पौने बारह इंच पे यहाँ पर टेप को रखेंगे और यहाँ पर सवा दो इंच जहाँ पर आ रहा है यहाँ पर हम मार्क कर लेंगे, ये सवा दो इंच पे। और यहाँ पर भी उतना ही मार्क करना है, पौने बारह इंच और यहाँ पर सवा इंच। और इस तरह से जहाँ पर हम मार्क किए हैं यहाँ से यहाँ, उसको ऐसे सीधा कर लेंगे।
ये देखिए दोस्तों, इस तरह से सीधा कर लेंगे। यहाँ पर हमने सवा दो इंच इसलिए छोड़ा है क्योंकि हमारा सवा दो इंच हम यहाँ पर गला रखेंगे और गला को छोड़ते हुए हम यहाँ पर सीने का चौथा हिस्सा प्लस सवा इंच लूजिंग यहाँ पर मार्क किए हैं। उसके बाद हम यहाँ से यहाँ फ्रंट पार्ट को मापेंगे। फ्रंट पार्ट हमारा लंबाई है दोस्तों तेरह इंच, हमने जो अभी माप बताया उसमें लंबाई है तेरह इंच। तो हम जब बेल्ट के साथ कटिंग करते हैं तो हम उसमें लगभग सवा इंच, यहाँ पर सवा इंच प्लस करके कटिंग करते हैं। तो सवा इंच प्लस करेंगे तो हमारा हो जाएगा तेरह में सवा इंच प्लस करेंगे तो सवा चौदह इंच। लेकिन हम यहाँ पर मात्र फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे सबसे पहले, उस बेल्ट की बाद में कटिंग करेंगे। तो हम यहाँ पर तेरह इंच में साढ़े ग्यारह इंच पे फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे, जो रेडी होकर हमारा ग्यारह इंच आ जाएगा। तो हम यहाँ पर साढ़े ग्यारह इंच पे मार्क कर लेंगे। ये इस तरह से ये साढ़े ग्यारह इंच पे मार्क करेंगे। ये देखिए दोस्तों, और सबसे पहले इसको सीधा कर लेंगे दोस्तों। अब यहाँ पर दोस्तों हम शोल्डर का मार्क करेंगे। हम यहाँ पर गले के लिए सवा दो इंच ऑलरेडी छोड़ चुके हैं इस तरफ, तो हम यहाँ पर सवा दो इंच, ये देखिए दोस्तों सवा दो इंच छोड़ते हुए मार्क करेंगे शोल्डर की। शोल्डर का हमें माप नहीं दिया गया है तो हम अपने हिसाब से रखेंगे। यहाँ पर साढ़े पाँच इंच पे शोल्डर रखेंगे। चेस्ट हमारा बयालीस इंच है तो यहाँ पर भी एक मार्क कर लेंगे सवा दो इंच छोड़ते हुए साढ़े पाँच इंच पे। और यहाँ पर आर्म होल के लिए पाँच इंच पे मार्क कर लेंगे। अब इसको सीधा कर लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों अंदर की तरफ सवा इंच पे एक मार्किंग कर लेंगे। यहाँ तक हमारा सीने का चौथा हिस्सा हो गया और ये सवा इंच लूजिंग, इसको भी सीधा कर लेते हैं पहले। अब हम सामने गला को छः इंच यहाँ पर छः इंच लेंगे। ये इस तरह से छः इंच पे मार्किंग कर लेंगे दोस्तों। दोस्तों मैंने यहाँ पर गले को छः इंच इसलिए रखा है क्योंकि मैंने यहाँ पर ये देखिए सीधा यहाँ से यहाँ मैं नीचे की तरफ सीधा यहाँ पर मार्क किया हूँ, लेकिन मैं हर वीडियो में बताता हूँ कि गले को इस तरह से तिरछा मापते हैं। मैं यहाँ पर यदि तिरछा मापता हूँ, ये देखिए दोस्तों यहाँ से मैं सवा दो इंच ले रहा हूँ जो गले के लिए छोड़ा हुआ हूँ इस तरह से। ये देखिए यहाँ पर सवा दो इंच पे मार्क कर लेते हैं और यहाँ पर मैं यहाँ पर टेप को रखूँगा और यहाँ पर लगभग साढ़े छः इंच पे मार्क करूँगा। तो यहाँ पर ये देखिए आ रहा है, तो यहाँ से मैं जब इसको सीधा करूँगा तो ये छः इंच पे ही आएगा। ये देखिए दोस्तों।
छः इंच पे ही हमारा मार्क पे यहाँ पे लाइन आया। अब यहाँ पर दोस्तों हमने गले को सवा दो इंच यहाँ पर छोड़ा हुआ है, तो हम यहाँ पर नीचे यहाँ पर ढाई इंच पे यहाँ पर मार्क कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि डीप बनाने के लिए यदि डीप बना रहे हो आप तो ढाई इंच पे मार्क कर सकते हो। ये सवा दो इंच हमने गले के लिए छोड़ा हुआ है और यहाँ पर ये दो सूत और इधर ला लेंगे तो हम यहाँ पर ढाई इंच हो जाएगा। अब इसको गले को यहाँ से यहाँ तक सीधा कर लेते हैं और गले को लगभग दो सूत यहाँ पर डाउन करेंगे, क्योंकि ये हमारा डीप गला है। आपने देखा होगा दोस्तों, मैंने बैक पार्ट का गला है हमारा दस इंच ऊपर से नीचे, तो बहुत ज़्यादा डीप हो जाता है। तो हम यहाँ पर फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट में गले की तरफ दो दो सूत यहाँ पर डाउन करेंगे। उसके बाद इसको राउंड शेप दे देना है दोस्तों। और यहाँ से यहाँ सवा इंच पे एक मार्क कर लेना है। अब हम कटोरी का मार्क करेंगे दोस्तों। हमने ऑलरेडी गले को सवा दो इंच छोड़ते हुए सीने का मार्क किया था। ये देखिए सवा दो इंच छोड़े हैं और साढ़े दस इंच आ रहा है। सीने का चौथा हिस्सा प्लस सवा इंच यहाँ पर एक्स्ट्रा लूजिंग। तो हम यहाँ पर हमारा बयालीस इंच चेस्ट है और कमर है पैंतीस इंच, तो हम यहाँ पर साढ़े छः इंच पे कटोरी रखेंगे। यहाँ पर भी साढ़े छः इंच पे एक मार्क कर लेंगे और इसको थोड़ा सा डाउन करते हुए सीधी कर लेंगे। अब यहाँ से दोस्तों हमने जहाँ पर सवा इंच ऊपर की तरफ मार्क किया है वहीं से हमको कटोरी को राउंड शेप देना है। अब यहाँ पर हम कटोरी का सेंटर भी यहाँ पर मार्क कर लेते हैं। हमारा कटोरी आ रहा है साढ़े छः इंच, तो साढ़े छः का हाफ होगा सवा तीन इंच, तो सवा तीन इंच पे यहाँ पर हम मार्क कर लेंगे। ये हमारा कटोरी का सेंटर हो गया। अब इसकी कटिंग कर लेते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों हमारा फ्रंट पार्ट कटिंग हो गया। अभी हम बेल्ट यहाँ पर बेल्ट की कटिंग नहीं किए हैं, बेल्ट की कटिंग हम बाद में करेंगे। और ये हमारा कटोरी है, कटोरी को हम एक्स्ट्रा मार्जिन देकर बाद में बढ़ाएंगे। पहले बैक पार्ट का कटिंग कर लेते हैं।
यहाँ पर दोस्तों जैसे हमने फ्रंट पार्ट को सवा दो इंच गले के लिए छोड़ते हुए यहाँ पर सीने का मार्किंग किया था, तो बैक पार्ट को हमको ऐसा नहीं करना है। हमको बैक पार्ट को पूरा जहाँ पर हमने साढ़े दस प्लस सवा इंच यानी सीने का चौथा हिस्सा प्लस सवा इंच एक्स्ट्रा लूजिंग के साथ हम मार्किंग करेंगे यहाँ पर। तो पौने बारह होगा दोस्तों, पौने बारह पे हम मार्किंग कर लेंगे। चाहे तो आप ऐसे भी कर सकते हो दोस्तों, ये सवा इंच इधर से इधर लूजिंग के लिए यहाँ पर सवा इंच और यहाँ से यहाँ साढ़े दस इंच, ये देखिए दोस्तों सेम आ रहा है साढ़े दस इंच इस तरह से, ये इस तरह से। अब इसको जहाँ पर हम मार्क किए हैं उसको पहले सीधा कर लेते हैं। अब इस तरह से लंबाई लेना है दोस्तों, हमको इस तरफ से इस तरफ लेना है, यहाँ से हमको स्टार्ट नहीं करना है, यहाँ से हमको करना है। तो हमारा लंबाई है तेरह इंच, तेरह इंच हमारा लंबाई है, तो हम इसमें हाफ इंच प्लस एक सूत प्लस करेंगे दोस्तों, मतलब साढ़े तेरह इंच एक सूत पे मार्किंग करेंगे। तेरह इंच हमारा लंबाई हो गया और आधा इंच और एक सूत यहाँ पर प्लस करेंगे। इस तरह से सीधा कर लेंगे, यहाँ भी सीधा कर लेंगे दोस्तों। इसके बाद हम शोल्डर का मार्क करेंगे। हम शोल्डर लिए थे साढ़े पाँच इंच, तो हम यहाँ से यहाँ साढ़े पाँच का साढ़े पाँच इंच मार्क करेंगे। फ्रंट पार्ट में हम यहाँ पर गले के लिए सवा दो इंच छोड़े थे, तो हम सवा दो इंच छोड़ के शोल्डर का मार्क किए थे, लेकिन हम यहाँ पर पूरा पूरा लिए हैं, तो हम यहाँ पर साढ़े पाँच इंच शोल्डर का पूरा पूरा लेंगे इस तरह से। और गले को हम लोग यहाँ पर सवा दो इंच लिए थे, तो यहाँ से यहाँ सवा दो इंच पे मार्क करेंगे। और डीप गला है तो हम यहाँ पर दो सूत यहाँ पे डाउन करेंगे और इसको सीधा कर लेना है इस तरह से। उसके बाद हमारा बैक पार्ट का गला है दस इंच, जो हम नाप बताए हैं उसमें दस इंच है, तो हम यहाँ पर सवा दस इंच एक सूत पे इस तरह से तिरछा मार्क करेंगे जहाँ पर हम गले का मार्क किए हैं। और यहाँ पर जहाँ पर हमारा सवा दस इंच एक सूत पे ऐसे तिरछा मार्क करने पे आ रहा है, वहीं पे हमको एक मार्क कर लेना है इस तरह से। यहाँ से यहाँ हमको तीन इंच पे मार्क करना है, इसको सीधा कर लेंगे, इसको इस तरह से सीधा करेंगे। यहाँ पर गोल शेप दे देना है, ये देखिए दोस्तों राउंड शेप देते हुए इस तरह से।
ये हमारा गोल गला बना रहा हूँ दोस्तों। आप यदि दूसरा गला बनाना चाहते हो, चौकोन गला बनाना चाहते हो या पान गला बनाना चाहते हो तो उस उस हिसाब से आप मार्किंग करेंगे। मैं यहाँ पर गोल गला बनाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर गोल गले के हिसाब से मार्किंग किया हूँ। इसके बाद दोस्तों हम इसके ऊपर फ्रंट पार्ट को रखेंगे, ये इस तरह से रख लेना है पहले। उसके बाद यहाँ से जहाँ पर हम बैक पार्ट को लगभग हाफ इंच ऊपर उठाते हुए मार्क कर लेना है पहले। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा हाफ इंच अंदर की तरफ है, लेकिन ये बैक पार्ट है तो हाफ इंच ऊपर की तरफ इस तरफ हम लोग एक्स्ट्रा बढ़ाए हुए हैं। अब इसका काम हो गया दोस्तों, ये फ्रंट पार्ट को उठा लेंगे। ये हमारा बैक पार्ट का ड्राइंग कंप्लीट हो गया। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं, लेकिन हम जब कटिंग करेंगे दोस्तों तो यहाँ से स्टार्ट नहीं करेंगे, इस तरह से यहाँ से स्टार्ट करेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारा बैक पार्ट की भी कटिंग हो गया। आप चाहे तो इसको इस तरह से भी देख सकते हैं दोस्तों। ये देखिए हमारा बैक पार्ट कटिंग हो गया। अब देखिए दोस्तों, हमारा बैक पार्ट कटिंग के बाद ये हमारा इतना कपड़ा बचा हुआ है, तो इसी में हम आस्तीन और बेल्ट और कटोरी को एक्स्ट्रा मार्जिन दे करके बढ़ाएंगे। तो आस्तीन निकालने के लिए दोस्तों इस तरह से हमको, ये देखिए दोस्तों, इस तरह से रखना है कपड़े को, और इस तरफ हमको आस्तीन निकालना है। ये देखिए लास्ट तक के डबल फोल्ड कर लेंगे और उसके बाद एक बार और फोल्ड करना है। और यहाँ पर हमें लगभग सवा इंच पे मार्क कर लेना है दोस्तों, या आप एक इंच भी कर सकते हो। मैं सवा इंच पे कर रहा हूँ फोल्डिंग के लिए, आस्तीन की जो फोल्डिंग रहता है तुरपाई के लिए। इसको सीधा कर लेंगे दोस्तों। यहाँ पर हमारा आस्तीन की लंबाई है पाँच इंच, तो हम यहाँ पर तीन सूत उसमें प्लस करते हुए मार्क करेंगे। ये यहाँ पे सवा पाँच इंच और एक सूत पे इस तरह से मार्किंग करेंगे। और हमारा जो आस्तीन की गोलाई है चौदह इंच है, तो चौदह को हाफ करेंगे तो सात इंच आएगा। तो हम यहाँ पर सात इंच पे मार्क कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, और हमारा एक्स्ट्रा ये देखिए पौन इंच लगभग बच रहा है दोस्तों, ये दबाव के लिए हो जाएगा। अब यहाँ पर हम हमारा आस्तीन पाँच इंच है आस्तीन की लंबाई, तो हम यहाँ पर ढाई इंच डाउन करेंगे और इसको गोलाई दे देंगे। ये हमारा आस्तीन कंप्लीट हो गया दोस्तों। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं।
उसके बाद हम इस तरह से रखेंगे आस्तीन को और यहाँ पर एक साइड लगभग हाफ इंच इस तरह से खांचा करेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमने इस तरह से खांचा किया है। ये हमने जो खांचा किया हुआ है ये फ्रंट पार्ट में आएगा और ये बैक पार्ट में। ये देखिए दोस्तों, आस्तीन की कटिंग के बाद हमारे पास ये इतना कपड़ा बचा हुआ है। अब इसी में हम बेल्ट निकालेंगे और कटोरी को एक्स्ट्रा मार्जिन दे करके बढ़ाएंगे। तो हम सबसे पहले बेल्ट की कटिंग कर लेते हैं। इसको डबल फोल्ड करेंगे और हमारा ब्लाउज का लंबाई है दोस्तों तेरह इंच। तो तेरह इंच में जब बेल्ट के साथ कटिंग करते हैं तो सवा इंच बढ़ाते हैं, तो ये सवा चौदह इंच होगा। लेकिन हमने फ्रंट पार्ट को साढ़े ग्यारह इंच पे पहले काटा हुआ है, तो हमारा बचता है एक, दो, ढाई और ये पौने तीन। तो पौने तीन इंच पे इसकी चौड़ाई पे हम लोग कटिंग करेंगे दोस्तों। और हमारा जो चेस्ट का चौथा हिस्सा प्लस उसमें सवा इंच एक्स्ट्रा लूजिंग किए थे तो और पौने बारह इंच पे काटे थे, तो हम यहाँ पर पौने बारह इंच पे यहाँ पर मार्क कर लेंगे और इधर हम पौने तीन इंच पे मार्क करेंगे। पहले इसको सीधा कर लेते हैं दोस्तों, ताकि हम जितना भी कपड़ा बचा सके, हमको ज़्यादा कपड़ा वेस्ट नहीं करना है दोस्तों इसमें। जब कम कपड़े में कटिंग करते हो आप तो ज़्यादा कपड़ा वेस्ट न करते हुए कटिंग करें। ये देखिए दोस्तों, यहाँ से यहाँ पौने तीन इंच पे मार्किंग करेंगे इस तरह से, ये इस तरह से, और इसको इस तरह से सीधा कर लेंगे। और यहाँ पर दोस्तों हमने कटोरी को लिया था साढ़े छः इंच, साढ़े छः का हाफ किए थे तो हमारा सेंटर आया था सवा तीन इंच। ये देखिए इस तरह से। और यहाँ पर ऊपर की तरफ हम लोग जब कटोरी को डाउन करते हैं पौन इंच, तो यहाँ पर हम ऊपर की तरफ इसको भी मार्क कर लेंगे और इस तरह से राउंड शेप दे देंगे बेल्ट को, ये इस तरह से। ये हमारा बेल्ट कंप्लीट हो गया दोस्तों ड्राइंग। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं बेल्ट की। ये देखिए दोस्तों, हमारा बेल्ट भी कटिंग हो गया, इस तरह से कटिंग करेंगे। इसके बाद दोस्तों हम कटोरी को एक्स्ट्रा मार्जिन दे करके बढ़ाएंगे। ये हमारा इतना कपड़ा बच गया बेल्ट कटने के बाद भी, तो हम इसी में कटोरी को एक्स्ट्रा मार्जिन दे करके बढ़ाएंगे। यहाँ पर एक कटोरी आ जाएगा और यहाँ पर दूसरा कटोरी आ जाएगा।
ये देखिए दोस्तों, जो हमारा फ्रंट पार्ट से कटोरी के लिए निकला हुआ है कपड़ा, ये है वो। अब इसी को हम एक्स्ट्रा मार्जिन दे करके बढ़ाएंगे और जो सवा दो इंच हमने गले के लिए छोड़ा था उसमें भी इसमें ऐड करेंगे। ये हमारा कटोरी का सेंटर पॉइंट हमने यहाँ पर मार्क किया था, तो हम सबसे पहले सेंटर पॉइंट को इस तरह से मार्क कर लेंगे, ये इस तरह से। और उसके बाद दोस्तों हम यहाँ से यहाँ सवा दो इंच पर पहले मार्क करेंगे जो हमने गले के लिए छोड़ा हुआ था। ये सवा दो इंच पे पहले मार्क कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, और इसको सीधा कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों इस तरह से, और यहाँ भी सीधा कर लेंगे दोस्तों पहले। ये हमारा देखिए दोस्तों, हमने सवा दो इंच छोड़ा हुआ था गले के लिए, तो हम यहाँ पर प्लस कर दिए हैं, सवा दो इंच यहाँ पर जोड़ दिए हैं। तो हमारा यहाँ से यहाँ साढ़े छः इंच आना चाहिए, क्योंकि हमने कटोरी को साढ़े छः इंच पे कटिंग किया था। परफेक्ट साढ़े छः इंच आ रहा है हमारा, और साढ़े छः का सेंटर पॉइंट हम निकाले थे, साढ़े छः का हाफ किए थे, तो सवा तीन इंच, ये सवा तीन इंच परफेक्ट आ गया दोस्तों। अब यहाँ पर हम पौन इंच, यहाँ पर जब कटोरी की बेल्ट के साथ कटिंग करते हैं तो पौन इंच यहाँ से यहाँ हम लोग डाउन करते हैं इस तरह से। ये देखिए हमने बेल्ट पे भी ऊपर की तरफ पौन इंच यहाँ पर, ये देखिए दोस्तों, ये ऊपर की तरफ यहाँ से यहाँ पौन इंच हमने ऊपर की तरफ डाउन किया था। तो हमने यहाँ भी कटोरी में भी यहाँ से यहाँ ऊपर की तरफ ये देखिए पौन इंच हमने डाउन कर दिया है। और यहाँ से यहाँ अब हम कटोरी को एक्स्ट्रा मार्जिन दे करके बढ़ाएंगे, सवा इंच पे एक्स्ट्रा मार्जिन देंगे कटोरी को, सवा इंच यहाँ पर भी हमको एक्स्ट्रा मार्जिन देना है दोस्तों, और यहाँ से यहाँ डेढ़ इंच। अब देखिए दोस्तों, ये जो हमारा लाइन दिख रहा है और ये लाइन दिख रहा है, ये हमने जो गले के लिए ऊपर से नीचे की तरफ हमने जो मार्क किए हैं वो लाइन है, तो इसी लाइन से हमको इस तरफ सीधा कर लेना है। और ये जो लाइन दिख रहा है दोस्तों, हमने यहाँ पर हमने यहाँ से यहाँ सवा दो इंच लिया था, लेकिन हमने गले को डीप करने के लिए नीचे की तरफ कटोरी की तरफ यहाँ से यहाँ ढाई इंच पे मार्क किए थे, ये उसी का निशान है। तो हमको यहाँ से ही हमको इसको सीधा करना है इस तरह से। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से सीधा करना है और ऊपर की तरफ लगभग हाफ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन देना है और इसको राउंड शेप देते हुए जहाँ पर हम सवा इंच का मार्जिन दिए हैं, एक्स्ट्रा मार्जिन दिए हैं कटोरी के लिए, वहीं पर हमको ला के इसको मिलाना है। अब इसको इस तरफ हमको लगभग हाफ इंच या आप चाहो तो तीन सूत भी दे सकते हो दोस्तों, एक्स्ट्रा मार्जिन है ये गले की तरफ कटोरी में, और इसको सीधा कर लेंगे यहाँ से यहाँ, और यहाँ से यहाँ भी सीधा कर लेंगे पहले।
इसको हमने जो पौन इंच ऊपर की तरफ डाउन किया है दोस्तों, उसी में जाके यहाँ से यहाँ सीधा करना है, यहाँ पर नहीं करना है। और यहाँ से यहाँ भी सीधा कर लेना है। अब यहाँ पर गले को हम गोल शेप दे देंगे। दोस्तों अगर एक बार में वीडियो में समझ नहीं आ रहा है कटिंग तो आप दोबारा भी उसको प्ले करके देख सकते हैं, हंड्रेड परसेंट आपको समझ आएगा दोस्तों। अब इसको हम उठा लेते हैं दोस्तों इसको। अब हम इसके बाद कटोरी हमारा है साढ़े छः इंच का हमने काटा था, तो साढ़े छः इंच का होता है हाफ सवा तीन इंच, और उसमें दो सूत प्लस करके यहाँ पर मार्क करेंगे। अब यहाँ से ऊपर की तरफ से यहाँ पर हमको देखना है दोस्तों, यहाँ पर कितना आ रहा है जहाँ पर मार्क किए हैं सवा तीन साढ़े तीन इंच पे। ये देखिए दोस्तों पौने नौ इंच। तो हम इस तरह से पकड़ेंगे टेप को और इस तरह से यहाँ पर जहाँ पर पौने नौ इंच आएगा वहीं पर मार्क कर लेना है और यहाँ से यहाँ हमको साढ़े तीन इंच पे मार्क करना है। अब इसके बाद यहाँ से यहाँ हमको सीधा करना है दोस्तों और इसको इस तरह से गोल कर देना है। दोस्तों हमारा कटोरी का एक्स्ट्रा मार्जिन कंप्लीट हो गया। अब इसको हम कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों हमारा कटोरी का भी कटिंग हो गया। 80 सेंटीमीटर कपड़े में बयालीस इंच चेस्ट वाले कटोरी ब्लाउज का कटिंग करने के बाद भी देखिए दोस्तों हमारे पास इतना कपड़ा बचा हुआ है, जिसको हम काज पट्टी और बटन पट्टी के लिए और गले के लिए यूज करेंगे। दोस्तों आपने अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं या फिर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दे ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।